नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका घटना चक्र पूर्वावलोकन की इस Geography की सीरीज में, जिसमें हमारी अब तक बात हो चुकी है किसके किसके बारे में, भारत के क्षेत्र के बारे में, ठीक। इसके अलावा अभी हम बात कर रहे हैं भारत के भारत के भौगोलिक विभाजन के बारे में। तो भारत के भौगोलिक विभाजन के बारे में हमने क्या-क्या बात कर ली है अब तक। भारत के भौगोलिक विभाजन में हमने उत्तर के पर्वतीय क्षेत्रों के बारे में बात कर ली, प्रायद्वीपीय पट्टा प्रायद्वीपीय पर्वतों के बारे में बात कर ली, चोटियों के बारे में बात कर ली है। यहाँ तक हमारी बात कंप्लीट हो चुकी है। आज हम शुरुआत करेंगे घाटियों से और चलेंगे दर्रे और अन्य चीज़ों के बारे में जो महत्वपूर्ण है, दर्रा, हिमनद आदि के बारे में जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं, बहुत छोटे-छोटे टॉपिक हैं, इन सब के बारे में आज हमारी चर्चा होगी। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं आज के लेक्चर की। शुरुआत करने से पहले जो मित्र नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन के निशान को जरूर दबा दें। तो चलिए, यहाँ पहला प्रश्न है कि कुल्लू घाटी जिन पर्वत श्रेणियों के बीच अवस्थित है वे हैं। ऑप्शन है ए धौलाधर तथा पीर पंजाल, बी रणज्योति तथा नागटिब्बा, सी लद्दाख तथा पीर पंजाल अथवा डी मध्य हिमालय तथा शिवालिक। चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक, धौलाधर श्रेणी यहाँ पर है, इसके उत्तर में जाएंगे तो आपको पीर पंजाल की श्रेणियाँ मिलेंगी, इसके और उत्तर में जाएंगे तो आपको जास्कर की श्रेणियाँ मिल जाएंगी और जास्कर की श्रेणियों के थोड़ा और उत्तर में जाएंगे तो आपको लद्दाख की श्रेणियाँ मिल जाएंगी और लद्दाख की श्रेणियों के थोड़ा और उत्तर में चलेंगे तो आपको कौन सी श्रेणी मिलेगी, आपको मिलेगी काराकोरम। ठीक है, देखिए सारी चीज़ें इसलिए बता दिया क्योंकि थोड़ा सा याद हो जाए आपको जो भूल गया है। ठीक है, पहले बात हुई है इसके बारे में आराम से और डिटेल से बात हुई है इनके क्रम के बारे में। तो कुल्लू घाटी कहाँ पर है? कुल्लू घाटी धौलाधर और पीर पंजाल की श्रेणियों में है। ठीक, यहाँ है आपका कुल्लू घाटी। और यह क्षेत्र कहाँ पड़ता है? यह क्षेत्र पड़ता है हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, फिर से बता दूं क्रम एक बार देखिए, धौलाधर सबसे दक्षिण में है, उसके उत्तर में आप जाएंगे तो पीर पंजाल मिलेगा, पीर पंजाल के और उत्तर में जाएंगे तो आपको कौन सी पर्वत श्रेणी मिलेगी? पीर पंजाल के उत्तर में जाएंगे तो आपको जास्कर की श्रेणियाँ मिलेंगी। उसके बाद आपको लद्दाख और काराकोरम क्रमशः और उत्तर की तरफ जैसे जैसे बढ़ते चलेंगे मिलता जाएगा। चलिए अगले प्रश्न का जवाब दीजिए। यहाँ पूछा जा रहा है कि नेलांग घाटी किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है A Himachal Pradesh, B Sikkim, C Jammu Kashmir अथवा डी उत्तराखंड। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ठीक, नेलांग घाटी जो है यह उत्तराखंड में गंगोत्री ग्लेशियर के पास है। जैसे कि यह भारत का मैप में आप आते हैं यहाँ से, ठीक है, यहाँ से आने के बाद ये छोटा वाला आते ही जैसे उत्तराखंड के एरिया में इंटर करते हैं, यहाँ से मान लीजिए यह उत्तराखंड है, ठीक है, मान लीजिए यह उत्तराखंड है, तो यहाँ पर जो गंगोत्री ग्लेशियर है इसी के पास आपको नेलांग घाटी मिल जाएगी। ठीक है, चलिए चलते हैं सीधा अगले प्रश्न की तरफ। तो यहाँ सुमेलित करवाने वाला है, सुमेलित करवाने वाले प्रश्नों को आप स्वयं सुमेलित करवाते हैं तो फटाक से इसे सुमेलित करवाइए।
चलिए ऑप्शंस देख लेते हैं क्या है। ठीक है, सुमिलित करवाने वाले प्रश्नों को ना मैं पढ़ता हूँ तो दिक्कत होता है, आप पढ़ेंगे वीडियो को एक मिनट पॉज करके उसको पढ़ा करिए। ठीक है, अब तक आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा वीडियो पॉज करके। तो देखिए यहाँ से मैं बताता हूँ। सबसे पहले देखिए बात की जा रही मरखा घाटी की। तो मरखा घाटी कहाँ है? मरखा घाटी है आपकी लद्दाख में। ठीक, लद्दाख में है आपकी मरखा घाटी। देखिए जहाँ पर भी जम्मू कश्मीर की बात की जाएगी, अगर वह क्षेत्र वर्तमान में लद्दाख में है, चूँकि 31 अक्टूबर के बाद जो है इन क्षेत्रों का विभाजन केंद्र शासित प्रदेशों में हो गया है, जम्मू कश्मीर का विभाजन लद्दाख और जम्मू कश्मीर में, तो हम सीधा वही बात करेंगे, मैं सीधा वही बताऊंगा कि लद्दाख में, ठीक है, ना कि जम्मू कश्मीर में। तो मरखा घाटी लद्दाख में है। दूसरे नंबर पर है जुकू घाटी। जुकू घाटी कहाँ पर है बताइए? जुकू घाटी है नागालैंड में। नागालैंड में आप जफू की श्रेणियाँ जब देखेंगे तो वहाँ पर आपको जुकू घाटी भी देखने को मिल जाएगी। उसके बाद सांगला घाटी की बात कर रहे हैं तो सांगला घाटी है आपकी हिमाचल प्रदेश में, ठीक, हिमाचल प्रदेश में जो बसपा नदी है उससे घिरी हुई है, ठीक है। उसके बाद यूथांग घाटी की बात की जा रही, तो अब हमारे पास ऑप्शन भी एक ही बचा है और वो क्या है? सिक्किम, ठीक। तो यानी कि कैसे हो गया, तीन, सबसे पहले तीन आएगा, उसके बाद चार आएगा, फिर दो और उस, दो और उसके बाद एक, तीन चार दो एक। चलिए देखते हैं अपने ऑप्शन में तीन चार दो एक का क्रम कहाँ पर बना हुआ है। तो भैया तीन चार दो एक का क्रम बना हुआ है आपका ऑप्शन नंबर डी में। एक बार फिर से रिकॉल कर लीजिए। देखिए याद करना और याद हो जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ऐसे ही लेक्चर देख के कोई मतलब नहीं है। देखिए मरखा घाटी आपकी लद्दाख में है, जुकू घाटी है आपकी नागालैंड की जफू श्रेणियों के पीछे, ठीक, जुकू घाटी नागालैंड की जफू श्रेणियों में है। सांगला घाटी आपकी किन्नौर हिमाचल प्रदेश में स्थित है और यह चारों ओर पर्वत चोटियों और बसपा नदी से घिरी हुई है। तो वहीं यूथांग घाटी गंगटोक से लगभग चार एक सौ उनचास की, ये याद करना जरूरी नहीं। यूथांग घाटी आपकी सिक्किम की, सिक्किम में है, ठीक है। यूथांग घाटी कहाँ है? यूथांग घाटी सिक्किम में है, ठीक। सिक्किम की अगर राजधानी पूछ लिया जाए कहीं तो सिक्किम की राजधानी गंगटोक है। ऐसे ही चलते फिरते अगर कोई पूछ ले तो वैसे तो प्रश्नों के माध्यम से नहीं ही पूछा जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न बताइए कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है कि मौन घाटी या साइलेंट वैली राष्ट्रीय वन नल्लामलाई श्रेणी में है। कथन दो है कि मौन घाटी या साइलेंट वैली राष्ट्रीय वन के निकट पत्थर क, पत्थरक कवाडू क, पत्थरक डाबू जल विद्युत परियोजना बनाने का प्रस्ताव है। और ऑप्शन तीन है कि कुंती नदी मौन घाटी या साइलेंट वैली के वर्षा प्रचुर वनों में उद्भूत होती है। पढ़ने में थोड़ा सा बहुत कठिन नाम लग रहा है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है बताना है आपको। ऑप्शन है एक और तीन, बी केवल दो, सी दो और तीन अथवा डी एक दो और तीन।
चलिए इसका सही आंसर बताने से पहले आप ये बताइए कि मौन घाटी कहाँ पर है। मौन घाटी या साइलेंट वैली कहाँ पर है? इसे शांत घाटी भी कहते हैं मौन घाटी को ही। तो देखिए मौन घाटी, साइलेंट वैली या शांत घाटी, यह है आपका केरल में। अब क्या केरल में नल्ला मलाई श्रेणियाँ हैं? देखिए पिछले लेक्चर में बात हुई है इसके बारे में, आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। केरल में नल्ला मलाई श्रेणियाँ हैं कि नहीं है, ये बताइए आप बस। तो भैया केरल में नल्ला मलाई की श्रेणियाँ है ही नहीं, तो यह कथन अपने आप गलत हो जाता है, जबकि हमको पता हो कि केरल में शांत घाटी या मौन घाटी केरल में है, ठीक है। तो वहीं यह कथन सही है, यह उस समय के करंट में था जब यह प्रश्न पूछा गया था 2005 में, ठीक है। तो बाकी कुंती नदी जो है, यह कुंती नदी मौन घाटी से ही होकर के गुजरती है और यहीं से अपना जल प्राप्त करती है, ठीक है। यह कुंती घाटी भरतपुझा नदी की सहायक नदी है, ठीक है। भरतपुझा नदी केरल की प्रमुख नदियों में से एक है। भरतपुझा नदी की सहायक नदी है कुंती नदी, जो कि यहीं साइलेंट वैली से ही अपने जल को प्राप्त करती है, ठीक। तो मौन घाटी है कहाँ? तो मौन घाटी केरल की नीलगिरी पहाड़ियों पर है, नीलगिरी पहाड़ियों पर है, नील नील है ना, तो नीलगिरी पहाड़ियों पर है मौन घाटी, साइलेंट वैली या शांत घाटी। आइए एक बार एक्सप्लेनेशन के माध्यम से भी देख लेते हैं थोड़ा सा। देखिए शांत घाटी या मौन घाटी अथवा साइलेंट वैली राष्ट्रीय वन केरल के पलक्कड़ या पालघाट जिले में स्थित है, ठीक है। यह पश्चिमी घाट की नीलगिरी पहाड़ियों में स्थित है, ठीक है। वहीं यहाँ पर राष्ट्रीय, वहाँ पर केरल इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड द्वारा जो है मौन घाटी में राष्ट्रीय पार्क से मात्र एक किलोमीटर की दूरी पर ही पत्थर कवाडाऊ जल विद्युत परियोजना का निर्माण प्रस्तावित किया गया है, प्रस्तावित किया गया है, यानी कि उस समय 2005 में ऐसा प्रस्ताव किया गया था, तो यह करंट में था। नेक्स्ट है कि कुंती नदी भरतपुझा नदी की सहायक नदी है जो मौन घाटी के वर्षा प्रचुर वनों से ही उद्गमित होती है, याद रहेगा ना आपको। आइए अगला प्रश्न देखते हैं कि भारत में शांत घाटी किस राज्य में स्थित है। ऑप्शन है A Tamil Nadu, B Kerala, C Karnataka अथवा डी असम। चलिए अभी अभी बात हुई मौन घाटी, साइलेंट वैली या शांत घाटी, यह तीनों ही केरल की नीलगिरी नीलगिरी पहाड़ियों में स्थित है, ठीक है। यह एक राष्ट्रीय वन क्षेत्र भी है मौन घाटी या साइलेंट वैली, ठीक है। और यहीं से कुंती नदी निकलती है जो कि भरतपुझा नदी की सहायक नदी है, और यह कुंती नदी मौन घाटी के ही वर्षा प्रचुर वनों से उद्गमित भी होती है, ठीक है। चलिए इसी के साथ घाटी वाला चैप्टर खत्म होता है और हम पहुंचते हैं सीधा दर्रों की तरफ, ठीक। दर्रा यानी पासेस, ठीक है। पासेस क्या होते हैं, दर्रे क्या होते हैं? तो जो <coughs> पर्वत श्रेणियों के बीच में जो रास्ते बने होते हैं, ठीक है, प्राकृतिक रास्ते, जैसे यह दो पर्वत श्रेणियाँ हो गई, ठीक, यह दो पर्वत श्रेणियाँ हो गई, ठीक, इनके बीच का यह जो गैप है इसी को ही पास बोलते हैं, ठीक है।
यहाँ से आमतौर पर रास्ते बना दिए जाते हैं, ठीक है, पर्वतों को काटना वगैरह बहुत मुश्किल होता है, इसी वजह से इन दर्रों का इस्तेमाल किया जाता है व्यापार मार्ग या फिर आने जाने के रास्तों के लिए, ठीक है। चलने से पहले एक बार मैप में थोड़ा सा नज़र डाल लीजिए। देखिए थाल घाट और भोर घाट कहाँ पर है, तो थाल घाट और भोर घाट दर्रा या पास जो है यह आपका महाराष्ट्र राज्य में स्थित है, जिसमें थाल घाट जो है यह दिल्ली और महाराष्ट्र के मार्ग के लिए इस्तेमाल होता है थालघाट दर्रे का, और पाल भोर घाट दर्रे का इस्तेमाल होता है बॉम्बे और पुणे के लिए, ठीक, मुंबई और पुणे के लिए भोर घाट दर्रे का इस्तेमाल होता है, ठीक है। इसमें से लगभग 28 सुरंगें निकाली गई हैं, ठीक है, मुंबई और पुणे के बीच में। और थालघाट दर्रा कहाँ पर है? थालघाट दर्रे का इस्तेमाल होता है, यह है महाराष्ट्र में, और इसका इस्तेमाल होता है दिल्ली और मुंबई के बीच आने जाने के रास्तों के लिए। तो पालघाट दर्रे की अगर बात कर लें तो यह कहाँ पर है? पालघाट दर्रा, देखिए बाकी सारे दर्रे ऊपर ही हैं, ठीक, यह तीन दर्रे अलग से हैं, तो इनके बारे में थोड़ा सा जान लीजिए, क्योंकि क्रॉस मैच कराने में, उत्तर दक्षिण लगाने में इनका आना आने की संभावना पेपरों में बहुत कम है, जबकि इनके आने की संभावना पेपरों में बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तीन यहाँ के दे देगा, एक यहाँ का कोई दे देगा और आपसे कहेगा कि क्रम लगा दीजिए, ठीक है, वहीं आप कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक। तो पालघाट दर्रा कहाँ पर है? पालघाट दर्रा सबसे नीचे है, यह केरल में है। कहाँ पर है? केरल में है पालघाट दर्रा दर्रा, और यह केरल की नीलगिरी पहाड़ियों पर है, ठीक, नीलगिरी एवं अन्नामलाई के बीच में है, नीलगिरी एवं अन्नामलाई के बीच में है, अन्नामलाई के बीच में है पालघाट और वो पालघाट दर्रा, ठीक, पालघाट दर्रा नीलगिरी और अन्नामलाई के बीच में स्थित है, कहाँ पर? केरल में, ठीक। बाकी यहाँ से त्रिचूर और इरोड के लिए रेल और सड़क मार्ग के दर्रे भी गुजरते हैं, यह जानना इतना आवश्यक नहीं है। पालघाट है कहाँ पर? पालघाट केरल में नीलगिरी और अन्नामलाई श्रेणियों के मध्य स्थित है, ठीक। भोरघाट दर्रा और थालघाट दर्रा यह दोनों क्रमशः यह दोनों महाराष्ट्र में है, और इन दोनों का इस्तेमाल जो है, दोनों का नहीं, एक एक का इस्तेमाल, एक का इस्तेमाल आपका होता है मुंबई से पुणे के लिए भोरघाट का दर्रे का इस्तेमाल होता है, तो वहीं थालघाट दर्रे का इस्तेमाल दिल्ली से मुंबई के लिए रास्तों के लिए किया जाता है, ठीक है। बाकी इन सब के माध्यम से अभी प्रश्न आएगा और प्रश्नों के माध्यम से धीरे धीरे हम चर्चा करते हुए चलेंगे, ठीक है। इनका क्रम देख लीजिए, सबसे उत्तर में थालघाट पड़ता है, उसके बाद थोड़ा दक्षिण जाएंगे तो भोरघाट पड़ेगा, और एकदम दक्षिण में केरल में यानी कि आपका पड़ जाएगा पालघाट दर्रा, ठीक है। आइए चलते हैं प्रश्नों की तरफ, ठीक है। प्रश्नों में एक प्रश्न आएगा, आइए चलते हैं सीधा वहीं बात हो जाएगी।
देखिए यह कुछ क्रम दिया हुआ है, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। खारदुगला, काराकोरम, जोजिला और चांगला यह तीन, तीन यह चारों दर्रे कौन कहाँ पर हैं? लद्दाख में है। खारदु खारदुगला, काराकोरम, जोजिला और चांगला यह लद्दाख में है। वहीं पीर पंजाल, बनिहाल जम्मू कश्मीर में है। सिपकीला, रोहतांग, बड़ालाचा और यांगची दर्रा यह तीनों यह चारों हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। सिपकीला, रोहतांग, बड़ालाचा और यांगची दर्रा हिमाचल प्रदेश में है। दीवान, भाभा, पारलांग, मणिरंग, मुलिंगला, माना, नीति, लीपू लेख और किंगरी बिंगरी यह सारे दर्रे उत्तराखंड में, ठीक है। फिर से पढ़ देता हूँ। दीवान, भाभा, पारंगला, मणिरंग, मुलिंगला, माना, नीति, लिपुलेख, किंगरी बिंगरी यह सभी उत्तराखंड राज्य में है। वहीं नाथुला और जेलेपला सिक्किम में है। तो सेला, बोमडिला या कहीं कहीं पर आपको इसका उल्लेख जो है बोमडिला के रूप में आ जाएगा, कहीं पर बोमडिया लिख करके आ जाएगा बोमडिला का नाम, तो देख लीजिएगा। सेला, बोमडिला, यांगपा और दीफू यह सारे दर्रे अरुणाचल प्रदेश में है। तो तूजू मणिपुर में है, थालघाट, भोरघाट महाराष्ट्र और पालघाट केरल में, इन सब के बारे में बात हुई है, ठीक है। चलिए बताना है पहले प्रश्न में कि निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है। देखिए इनको बस सिर्फ एक बार देखिए और आपके दिमाग में बैठ जाएंगी चीज़ें, ऐसा नहीं है कि नहीं बैठेंगी, एक बार में नहीं बैठ रही, दो बार में बैठ जाएंगी, लेकिन ज़रूर बैठ जाएंगे, ठीक है। और काफ़ी आसान प्रश्न होते हैं यह, ठीक है। बताइए फिर निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है। ऑप्शन है A Changla Jammu Kashmir, B Rohtang Himachal Pradesh, C Bomdila Arunachal Pradesh अथवा डी सेला उत्तराखंड। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक। सेला उत्तराखंड में नहीं है। अभी अभी हमारी बात हुई है कि सेला, बोमडिला, यांगपा और दीफू यह सारे दर्रे अरुणाचल प्रदेश में। कौन कौन से? सेला, बोमडिला, यांगपा और दीफू यह सारे दर्रे हिमाचल अरुणाचल प्रदेश में है, ठीक। बाकी चांगला जो है यह अब जम्मू कश्मीर में नहीं है, चांगला है आपका लद्दाख में। अब आगे से जहाँ भी यह दर्रा आएगा तो हम वहाँ पर लद्दाख ही पढ़ेंगे, ठीक। चांगला दर्रा कहाँ पर है? तो चांगला दर्रा भैया लद्दाख में है, ठीक है। जम्मू कश्मीर में अब केवल दो दर, दो दर्रे बचे हैं, उन दो दर्रों का नाम पीर पंजाल और बनिहाल है, ठीक। कौन कौन से दो दर्रे? पीर पंजाल और बनिहाल। बाकी सभी दर्रे चले गए आपके लद्दाख रीजन में, जिनके नाम क्रमशः अगर फिर से बोल दूं या फिर से याद दिला दूं आपको तो ऊपर चल के देख लीजिए। खारदुगला, खारदुगला, काराकोरम, जोजिला, चांगला यह लद्दाख में है। पीर पंजाल, बनिहाल जम्मू कश्मीर में है। सिपकीला, रोहतांग, बड़ालाचा और यांगची यह चारों दर्रे हिमाचल प्रदेश में है। तो वहीं दीवान, भाभा, पारंगला, मणिरंग, मुलिंगला, माना, नीति, लिपुलेख, किंगरी बिंगरी यह दर्रे आपके उत्तराखंड राज्य में है। तो नाथुला और जेलेपला सिक्किम में, सेला, बोमडिला, यांगपा, दीफू यह अरुणाचल प्रदेश में, तुजू मणिपुर में, थालघाट, भोरघाट महाराष्ट्र में और इसके अलावा एक अन्य दर्रा पालघाट यह आपका केरल राज्य में है, ठीक है। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नांकित युगों में से किसका सुमेल नहीं है। ऑप्शन है A Bomdila Arunachal Pradesh, B Nathula Sikkim, सी भोरघाट हिमाचल प्रदेश अथवा डी पालघाट केरल। चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ठीक, पालघाट केरल में न होकर के कहाँ पर है भैया? पालघाट की बताया ना, पाल, पाल डी कह रहा हूँ, पालघाट केरल में ही है। भोरघाट, भोरघाट, भोरघाट आपको बताया गया ना कि भोरघाट हिमाचल प्रदेश में न होकर के भोरघाट कहाँ है? भोरघाट है आपका महाराष्ट्र में। ठीक है, महाराष्ट्र में है भोरघाट और यहाँ से गुजरता है मुंबई पुणे हाईवे। ठीक, और काफ़ी ज़्यादा रेल सुरंगें भी, लगभग 28 हैं रेल सुरंगें इस दर्रे में। यहाँ देखिए, इस दर्रे से 28 रेलवे सुरंगें गुजरती हैं। ठीक है, अगले प्रश्न को देखिए, यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है। ऑप्शन है A Shipki La Himachal Pradesh, B Lipulekh Uttar Pradesh, C Nathula Sikkim अथवा डी जोजिला कश्मीर, जोजिला लद्दाख, कश्मीर नहीं। चलिए, इसका सही आंसर है, देखिए उत्तर प्रदेश में कोई दर्रा हो ऐसी बात तो हमने की ही नहीं। ठीक, तो लिपुलेख कहाँ पर है? यहीं पर देखिए आप लोग, लिपुलेख कहाँ पर है? लिपुलेख उत्तराखंड राज्य में। उत्तराखंड के अन्य दर्रे दीवान, भाभा, पारंगला, मणिरंग, मुलिंगला, माना, नीति, लिपुलेख, किंगरी, विंगरी। भूलना नहीं चाहिए, इसीलिए बार बार पढ़ रहा हूँ। ठीक है, तो सिक्किम में नाथुला और जेलेपला है, वहीं लद्दाख में जो है जोजिला, खारदुंगला, काराकोरम और चांगला है। तो शिपकिला हिमाचल प्रदेश में, और हिमाचल प्रदेश में शिपकिला के अलावा रोहतांग, बड़ालाचा और यांगची दर्रा है। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित युगों में से कौन सुमेलित नहीं है। ऑप्शन है A Shipki La Himachal Pradesh, B Bomdila Arunachal Pradesh, C Nathula Meghalaya अथवा डी जोजिला लद्दाख। जोजिला लद्दाख। चलिए बताइए फटाक से। ठीक है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। ठीक, नाथुला और बताइए, नाथुला और जेलेपला, यह दोनों दर्रे आपके कहाँ पर हैं? यह दोनों दर्रे आपके सिक्किम में हैं। ठीक है, सिक्किम में नाथुला और जेलेपला दो दर्रे सिक्किम में हैं। ठीक, बाकी शिपकिला सही है। शिपकिला के अलावा रोहतांग और बड़ालाचा और यांगची दर्रा हिमाचल प्रदेश में। शिपकिला, रोहतांग, बड़ालाचा और यांगची दर्रा हिमाचल प्रदेश में है। और बामडिला, सेला और यांगपा और दीफू, यह चारों दर्रे अरुणाचल प्रदेश में है। जोजिला आपका लद्दाख में है। लद्दाख में जोजिला के अलावा अन्य दर्रे खारदुगला, काराकोरम, चांगला हैं। तो वहीं मणिपुर में एक दर्रा पड़ता है, मेघालय में दर्रा नहीं पड़ता, मणिपुर में एक दर्रा पड़ता है जिसका नाम है तुजू। प्रश्नों में कहीं नहीं आएगा शायद। ठीक है, सारे दर्रे याद होते चल रहे हैं ना भाई।
नेक्स्ट बताइए, देखिए यहाँ नाथुला के बारे में कुछ डिटेल दिया हुआ है कि नाथुला भारतीय क्षेत्र में सिक्किम की राजधानी गंगटोक से लगभग 55 किलोमीटर पूर्व में स्थित है, जो चीनी क्षेत्र के तिब्बत पठार की चुंबी घाटी में खुलता है। ठीक है, नाथुला कहाँ खुलता है? नाथुला खुलता है तिब्बत में। ठीक, यह भारत और चीन के बीच व्यापार मार्ग का तीसरा पॉइंट था। अगले प्रश्न का जवाब दीजिए कि निम्नलिखित दर्रों में से किससे होकर लेह जाने का रास्ता है? ऑप्शन है ए जोजिला, बी शिपकिला, सी चुंबी घाटी अथवा डी बनिहाल। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक, जोजिला। जोजिला कहाँ पर है? जोजिला आपका है लद्दाख में। ठीक, लेह कहाँ है? लद्दाख में। अब क्लियर हुआ? जो लद्दाख में जोजिला के अलावा अन्य दर्रे खारदुंगला, काराकोरम और चांगला है। मेरे ख्याल से याद होने लगी होंगी चीज़ें आपको। शिपकिला फटाक से बताइए, शिपकिला हिमाचल प्रदेश में है। ठीक है, बनिहाल दर्रा कहाँ पर है? बनिहाल दर्रा आपका, बोलिए बोलिए, क्या यार, चलिए आप बताइए बनिहाल दर्रा कहाँ पर है। ठीक है, तो चीज़ें क्लियर हो रही ना। जोजिला, आइए जोजिला के बारे में नीचे कुछ डिटेल भी दी हुई है। देखिए जोजिला जो है श्रीनगर को लेह से जोड़ता है, जोजिला आपका लद्दाख क्षेत्र में। ठीक है, बनिहाल दर्रा जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है। ठीक, जान लीजिए आप लोग, बनिहाल दर्रा जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है। ठीक है, अगर पूछ ले कहाँ पर है बनिहाल, अब भी पूछ रहा हूँ बनिहाल कहाँ पर पड़ेगा? बनिहाल आपका पड़ जाएगा जम्मू एंड कश्मीर में। ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर में बनिहाल दर्रा है। ठीक है, नेक्स्ट शिपकिला हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से संबद्ध करता है। ठीक, शिपकिला हिमाचल प्रदेश और तिब्बत को जोड़ता है, जोजिला श्रीनगर को लेह से जोड़ता है, तो वहीं बनिहाल दर्रा जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है। ठीक है, याद रहेगा ना, जोजिला श्रीनगर को लेह से जोड़ता है जोजिला दर्रा, बनिहाल दर्रा जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है, शिपकिला हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है। ठीक, आइए चलते हैं, ये कुछ इंपॉर्टेंट थे तो इनके बारे में प्रश्न पूछा जाता है हमेशा, यह दर्रे चर्चा में बने रहते हैं। ठीक है, इसके अलावा एक दर्रा और नाथुला, देखिए यहाँ प्रश्न भी है, नाथुला किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है ए अरुणाचल प्रदेश में, बी असम में, सी मेघालय में अथवा डी सिक्किम में। चलिए इसके बारे में कई बार बात हुई है। जेलेपला और नाथुला दर्रा यह दोनों ही सिक्किम में है। ठीक है, यह जो है तिब्बत, सिक्किम को तिब्बत से जोड़ता है। ठीक है, अगला प्रश्न है कौन सा सुमेलित नहीं है यह बताना है, तो इसे आपको ही पढ़ना है, फटाक से पढ़िए और बताइए कौन सा सही सुमेलित नहीं है।
चलिए, अब तक आपने पढ़ लिया होगा, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, आपको देखने से ही पता चल जाना चाहिए एक बार में, इतना टाइम लेंगे प्रश्नों को तो कैसे सॉल्व होगा। देखिए, लिपुलेख उत्तराखंड में है, नाथुला सिक्किम में है, अरुणाचल प्रदेश में नहीं है। ठीक है, नाथुला सिक्किम में है, एस लिख दे रहा हूँ खाली, नाथुला सिक्किम में है, रोहतांग आपका हिमाचल प्रदेश में और पालघाट केरल में है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि वर्ष 2006 के लगभग मध्य में निम्नलिखित हिमालय दर्रों में से कौन सा एक भारत और चीन के बीच व्यापार बढ़ाने के लिए पुनः खोला गया? ऑप्शन है ए चांगला, बी जारला जाराला, सी नाथुला अथवा डी सिपकीला। I S 2007 का प्रश्न है, यानी और 2006 का बात की जा रही है, यानी करंट का प्रश्न था। ठीक है, कंफ्यूज मत करिएगा कभी भी कि अरे अब पूछ लिया तो कैसे याद रहेगा तीसरा कौन सा है। चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। ठीक, नाथुला दर्रे को भारत और चीन के बीच व्यापार के लिए तीसरे पॉइंट के रूप में खोला गया था। ठीक है, चलिए चलते हैं सीधा अगले प्रश्न की तरफ। तो यह भी सुमेलित करवाने वाला है, चूंकि सुमेलित करवाने वालों को आप स्वयं पढ़ते हैं तो फटाक से पढ़िए और सुमेलित करवाइए। चलिए, अब तक आपने जो है वीडियो को पॉज करके अपना आंसर टिक कर लिया होगा। सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बनिहाल दर्रा बताया आपको, जैसा कि जम्मू कश्मीर में है। ठीक है, केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर, ऐसा भी आप बोल सकते हैं। नाथुला के बारे में कई बार बात हो चुकी है, सिक्किम में है। नीति दर्रा, नीति माना किंगरी विंगरी, यह सारे दर्रे उत्तराखंड में। ठीक है, नीति माना किंगरी विंगरी, इसके अलावा और कौन से, इसके अलावा दीवान, भाभा, पारला, पा, पारंगला, मणिरंग, मुलिंगला, माना, नीति, लिपुलेख, किंगरी विंगरी। ठीक है, उत्तराखंड में कुछ ज़्यादा ही दर्रे, इसीलिए बार बार बता रहा हूँ। और अंत में सिपकीला दर्रा आपका हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में सिपकीला के अलावा रोहतांग, बड़ालाचा और यांगची दर्रा है। ठीक है, और जम्मू कश्मीर में कौन कौन से दर्रे हैं? जम्मू कश्मीर में पीर पंजाल और बनिहाल दर्रे हैं। ठीक है, चलिए फिर से एक बार आपको बता देता हूँ। तो देखिए, बनिहाल दर्रा जम्मू कश्मीर राज्य में है, नाथुला सिक्किम में है, नीति उत्तराखंड में और सिपकीला आपका हिमाचल प्रदेश में है। ठीक है, याद करते चलिए भाई, याद हो जाना चाहिए। और हाँ, वीडियो को लाइक सब्सक्राइब भी करते चलिए। नेक्स्ट बताइए, प्रश्न संख्या ग्यारह। देखिए, ज़्यादा मैं बोलता नहीं क्योंकि प्रश्नों के बीच में इन सब चीज़ों के बारे में अगर बार बार बात की जाएगी तो माइंड डाइवर्ट होता है और कुछ नहीं। मेरा भी डाइवर्ट होगा, आपका भी डाइवर्ट होगा। तो इसके प्रति आप खुद अगर सजग रहेंगे, थोड़ा बहुत आपके सपोर्ट के साथ ही यह चैनल चल रहा है, ऐसे नहीं चल रहा है और ऐसे चल भी नहीं पाएगा। आपका समर्थन और सपोर्ट ज़रूरी है। ठीक है, बताइए, सु-, सुमेलित करवाने वाला है, आप ही सुमेलित करवाइए। ठीक है, चलिए वीडियो को फटाक से पॉज करिए और अपने आंसर को, सही आंसर को टिक करिए।
ठीक है, अब तक आपने सही से सुमेलित कर लिया होगा तो बात कर लेते हैं। देखिए बात हुई थी हमारी, पहले तो सही आंसर बता देता हूँ, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ठीक, बात हो गई थी हमारी हिमाचल प्रदेश में बुमला कहाँ पर है? बुमला है आपका अरुणाचल प्रदेश में। ठीक, बुमला अरुणाचल प्रदेश में है, जेलेपला सिक्किम में है, मुलिंगला उत्तराखंड में है और शिपकीला आपका कहाँ पर है? शिपकीला आपका हिमाचल प्रदेश में है। ठीक है, फिर से देख लीजिए तो बुमला अरुणाचल प्रदेश में है, जेलेपला सिक्किम में है, मुलिंगला उत्तराखंड में है और वहीं शिपकीला आपका हिमाचल प्रदेश में है। ठीक, एक बार फिर से देख लीजिए क्या दिक्कत है। बुमला अरुणाचल, यहाँ चाहे जितनी बार देख लीजिए, एग्जाम में आपको पेपर देखते ही, पेपर में ऐसे प्रश्नों को देखते ही सॉल्व करना है हर हाल में। ठीक है, बुमला अरुणाचल प्रदेश में है, जेलेपला सिक्किम में है, मुलिंगला उत्तराखंड में और शिपकीला आपका हिमाचल प्रदेश में है। कहाँ कहाँ पर कौन कौन सा है? बुमला अरुणाचल प्रदेश में, जेलेपला सिक्किम में, मुलिंगला उत्तराखंड में और मुलिंगला उत्तराखंड में और अंत में शिपकीला आपका हिमाचल प्रदेश में है। अगला प्रश्न यह भी सुमेलित करवाने वाला है लगातार, तो बताइए सही है कौन सा है? आप सुमेलित करवा लीजिए, सही ऑप्शन यहाँ इन दोनों में से कोई नहीं है। मैं बाकी के दो ऑप्शन आपको दे देता हूँ, जैसे कि ऑप्शन सी में दिया हुआ है, वैसे आपको दिखा भी सक, दिखा, दिखा नहीं दिखाया जा सकता। ठीक है, सही ऑप्शन मैं आपको दे दे रहा हूँ, यह सी नंबर में दिया हुआ है क्या, चार एक दो तीन। आप यहाँ तब तक मैच कराते रहिए, यहाँ ऑप्शन बाद देख लीजिएगा बाद में। दूसरा है ऑप्शन डी में दिया हुआ है चार एक तीन दो। अब बताइए चारों ऑप्शन आपके सामने। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। ठीक, यानी चार एक दो तीन। यहाँ देखिए माना दर्रा आपको बताया गया ना, नीति माना किंगरी विंगरी ये सारे दर्रे आपके उत्तराखंड राज्य में है। नाथुला दर्रा आपका सिक्किम में है। ठीक है, नाथुला आपका सिक्किम में है। जोजिला आपका जो है लद्दाख क्षेत्र में है। ठीक है, जम्मू कश्मीर नहीं, जोजिला आपका है लद्दाख में और शिपकीला अंत में हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, फिर से देख लीजिए कि माना दर्रा, नीति माना किंगरी विंगरी ये दर्रे थे ना थोड़े से मैच मैच टाइप में, इस वजह से कंफ्यूज हो जाता है आदमी। ठीक है, माना नीति और किंगरी विंगरी यह सारे दर्रे आपके उत्तराखंड राज्य में हैं। नाथुला दर्रा सिक्किम में है, जोजिला आपका लद्दाख में है और शिपकीला हिमाचल प्रदेश राज्य में है। ठीक, शिपकीला जो है हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है। चलिए अगले प्रश्न पर देखिए, यहाँ पूछा जा रहा है यहाँ भी कि कौन सा सही सुमेलित नहीं। देखिए ज़्यादा प्रश्न ऐसे इसलिए बार बार आ रहे हैं क्योंकि दर्रों के बारे में, घाटियों के बारे में ऐसे ही प्रश्न आते हैं। दर्रे, घाटी अथवा हिमनद जो अभी अगला चैप्टर होगा उसमें सब ऐसे ही प्रश्न आते हैं बार बार सुमेलित वाले। ठीक है, बताइए कौन सा सही सुमेलित नहीं है, फटाक से पढ़िए और बताइए।
चलिए अब तक आपने जो है सही का आंसर टिक कर लिया। वो देखिए जेलेपला कहाँ पर है? सिक्किम में। माना नीति उत्तराखंड में। सिपकीला हिमाचल प्रदेश कहाँ गया? हिमाचल प्रदेश कहाँ गया? तो सुमेलित नहीं है। सिपकीला जम्मू कश्मीर नहीं, हिमाचल प्रदेश में, वहीं बामडिला अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है, मैं भूल गया था सुमेलित करवाने वाला, मैं एक दो तीन मैच करा रहा था। जेलेपला सिक्किम में है, माना नीति उत्तराखंड में है, सिपकीला आपका हिमाचल प्रदेश में और बामडिला अरुणाचल प्रदेश में है। ठीक है, सही आंसर ऑप्शन नंबर सी है, यह सही सुमेलित नहीं है। ठीक है, चलिए थोड़ा थोड़ा इन दर्रों के बारे में दिया है तो देख लेते हैं। देखिए जेलेपला दर्रा जो सिक्किम में है यह पूर्वी सिक्किम को तिब्बत की राजधानी से जोड़ता है। ठीक, तिब्बत की राजधानी ल्हासा से जोड़ता है। कौन सा दर्रा? जेलेपला दर्रा। ठीक, वहीं गढ़वाल उत्तराखंड की पहाड़ियों में जो दो दर्रे हैं नीति और माना, यह तिब्बत को उत्तराखंड से जोड़ते हैं। ठीक है, नीति और माना यह दोनों दर्रे उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ते हैं। और सिपकीला दर्रा भी आपका तिब्बत को हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले से जोड़ता है। तो बामडिला दर्रा अरुणाचल प्रदेश के पश्चिमी कामेंग जिले में, जो कि ल्हासा को तिब्बत से जोड़ता है। ठीक, ल्हासा को, ल्हासा यानी तिब्बत को ही जोड़ता है अरुणाचल प्रदेश से। ठीक है, बामडिला दर्रा जो है अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत की राजधानी ल्हासा से जोड़ता है। तो जेलेपला दर्रा भी सिक्किम राज्य को तिब्बत की राजधानी ल्हासा से जोड़ता है। वहीं गढ़वाल में स्थित नीति और माना दर्रे यह उत्तराखंड राज्य को तिब्बत से जोड़ते हैं और हिमाचल प्रदेश का सिपकीला दर्रा भी उत्तर हिमाचल प्रदेश को तिब्बत के तिब्बत राज्य से जोड़ता है। ठीक है, अगले प्रश्न का जवाब दीजिए कि निम्नलिखित दर्रों में से कौन उत्तराखंड में अवस्थित है? ऑप्शन है A Jelepla, B C Lipulekh, C Nathula अथवा डी सिपकीला। चारों दर्रे के बारे में आपको पता होना चाहिए। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी जेलेपला दर्रा आपका सिक्किम में है, जो कि सिक्किम को ल्हासा तिब्बत से जोड़ता है। नाथुला दर्रा यह भी आपका सिक्किम में है और सिपकीला दर्रा आपका कहाँ पर है? सिपकीला दर्रा आपका है हिमाचल प्रदेश में। तो वहीं लिपुलेख दर्रा उत्तराखंड राज्य में अवस्थित है, जो कि कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रूट है। कैलाश मानसरोवर की यात्रा यहीं से की जाती, मानसरोवर। ठीक है, हाल फिलहाल में विवादित विषय भी रहा था, तो आपको यह याद रखना जरूरी है कि लिपुलेख दर्रा कहाँ पर है। ठीक है, यह उत्तराखंड राज्य के पिथौरागढ़ जिले में स्थित है। पर्टिकुलर लोकेशन भी जानते रहे। ठीक, उत्तराखंड राज्य के पिथौरागढ़ जिले में लिपुलेख दर्रा है। ठीक, इसका उपयोग कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए भी किया जाता है। नेक्स्ट बताइए लिपुलेख दर्रा कहाँ स्थित है? सही सेम आंसर होगा उत्तरांचल। ठीक, देखिए उत्तराखंड राज्य को 1 जनवरी 2000 पहले से 1 जनवरी 2007, दो एक जनवरी 2007 से पहले जो है उत्तरांचल के नाम से जाना जाता था। ठीक, 1 जनवरी 2007 के बाद इसका नाम बदल करके उत्तराखंड कर दिया गया। अगला प्रश्न देखिए कि निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है? ऑप्शन है ए नाथुला, ये आप पढ़ते हैं ना, चलिए, अब तक आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा वीडियो को पास करके। तो देखिए, नाथुला सिक्किम में है, लिपुलेख उत्तराखंड में, रोहतांग हिमाचल प्रदेश में, पालघाट केरल में, ठीक है। यानी कौन सा सुमेलित नहीं है? ये वाला सुमेलित नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, रोहतांग दर्रा कहाँ अवस्थित है? ऑप्शन है ए हिमाचल प्रदेश में, बी जम्मू एवं कश्मीर में, सी सिक्किम में अथवा डी उत्तराखंड में। चलिए, रोहतांग दर्रा आपका हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है, ठीक है। एक बार फिर से रिकॉल कर लीजिए कि हिमाचल प्रदेश में और कौन-कौन से दर्रे हैं। तो हिमाचल प्रदेश में भैया रोहतांग के अलावा जो है सिपकीला, बड़ा लाचा और यांगची है, ठीक है। रोहतांग के अलावा सिपकीला, बड़ा लाचा, यांगची, यांगजी है, ठीक, यांगजी और साथ ही साथ रोहतांग दर्रा है, ठीक है। आइए चलते हैं सीधा अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पूछा जा रहा है माना दर्रा कहाँ स्थित है? ऑप्शन दिया हुआ है A Uttar Pradesh, B Uttarakhand, C Jammu Kashmir अथवा डी हिमाचल प्रदेश। चलिए, किंगरी विंगरी नीति माना ये सारे दर्रे आपके उत्तराखंड राज्य में स्थित है, ठीक है। यह जो है उत्तराखंड को कहाँ से जोड़ता है? तिब्बत से जोड़ता है, ठीक। नीति माना दर्रे के और अन्य नाम है, एक नाम है चिरबिटिया और दूसरा नाम है क्या बताइए? एक नाम है चिरबिटिया और दूसरा नाम है डुंगरीला, ठीक। लिख देता हूँ मैं आपके लिए, एक नाम है चिरबिटिया, इस नाम से भी आपको यह माना दर्रा कहीं कहीं प्रश्नों में मिल सकता है। दूसरा नाम है डुंगरीला, डुंगरीला, ठीक है। डुंगरीला या चिरबिटिया या माना, यह तीनों दर्रे एक ही दर्रे का यह तीन नाम है, चिरबिटिया, डुंगरीला या माना, ठीक है। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न पहले यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट बताया हुआ है कि माना दर्रे के बारे में, तो जान लेते हैं हम लोग उसे भी। देखिए, माना दर्रा जो है ना, यह उत्तराखंड राज्य के नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व क्षेत्र से जास्कर पर्वत श्रेणी के पूर्वी छोर तक फैला हुआ है। किससे जुड़ा हुआ है? नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व क्षेत्र से। यह ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व क्षेत्र से माना दर्रा जुड़ा हुआ है, साथ ही साथ यह जास्कर पर्वत श्रेणी के पूर्वी छोर तक फैला हुआ। बताया गया था आपको यहाँ धौलाधर है, ठीक। धौलाधर के बाद बताइए, कई बार चर्चा हुई, ठीक है। धौलाधर के बाद आपकी पड़ेगी पीर पंजाल की श्रेणी, ठीक है। पीर पंजाल के बाद आपका पड़ जाएगा जास्कर, और जास्कर के बाद लद्दाख, लद्दाख के बाद काराकोरम, ठीक है। यह इनका क्रम है, याद रखना है आपको। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पे। तो यहाँ पूछा जा रहा है किंगरी विंगरी नीति माड़ा क्या है? ऑप्शन है ए दर्रे, बी नदियाँ, सी पर्वत अथवा डी धार्मिक स्थल।
चलिए, कई बार बात हुई है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक, किंगरी बिंगरी नीति माना यह सभी दर्रे हैं। ठीक है, देखिए माना दर्रे के बारे में एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट है बहुत ज़्यादा कि यहीं से, यहीं माना दर्रे में एक झील है जिसका नाम है देवताल। ठीक है, इसी देवताल झील से जो है अलकनंदा नदी की सहायक नदी, अलकनंदा नदी की सहायक, हम प्रयाग वाले सरस्वती की बात नहीं करेंगे, अलकनंदा नदी की सहायक, सहायक नदी सरस्वती का उद्गम होता है। ठीक, सरस्वती का उद्गम होता है कहाँ से? देवताल झील से, जो कि माना दर्रे के बीच में अवस्थित है। यहाँ देखिए फैक्ट दिया हुआ है थोड़ा सा कि माना दर्रे को ही चिरबिटिया या डुंगरीला कहा जाता है, तो वहीं इसी दर्रे में देवताल झील है जहाँ से अलकनंदा की सहायक नदी सरस्वती का उद्गम होता है। ठीक है, आइए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो यहाँ आपको पश्चिम से पूर्व के क्रम में इन दर्रों को लगाना है। ऑप्शन है ए पहला, ऑप्शन है पहला कि सिपकीला, दूसरा नाथुला, तीसरा बामडिला और चौथा लिपुलेख। इस क्रम को देख लीजिए आप, इसे पढ़िए और इसी क्रम में लगाइए कौन सा सही आंसर है। चलिए इसका सही आंसर है, देखिए सिपकीला कहाँ है? हिमाचल प्रदेश, लिपुलेख उत्तराखंड, नाथुला सिक्किम और बामडिला अरुणाचल प्रदेश। अब आप इन राज्यों के हिसाब से इनको क्रम में लगा सकते हैं। काफ़ी देखिए ऐसे पश्चिम से पूर्व के क्रम में काफ़ी आसान प्रश्न आते हैं इस प्रकार से ही। ठीक है, तो सबसे पहले आपका क्या रहेगा, सबसे पूर्व पश्चिम में क्या है? सबसे पश्चिम में हिमाचल प्रदेश है, तो पहला देखिए कहाँ पर है पहला, उसके बाद लिपुलेख उत्तराखंड, उसके बाद सिक्किम यानी कि नाथुला, और उसके बाद सबसे अंत में बामडिला यानी कि अरुणाचल प्रदेश। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए, यहाँ पूछा जा रहा है कि वह दर्रा जो सर्वाधिक ऊंचाई पर अवस्थित है। ऑप्शन है A Zojila, B Rohtang, C Nathula अथवा डी खैबर, अन्यथा ई उपर्युक्त में से कोई नहीं या उपर्युक्त में से एक से अधिक। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ई। ठीक, देखिए अगर इन विकल्पों में से चुनना होता तो सबसे ऊपर का दर्रा सी था, अगर यह चार विकल्प ही रहते। ठीक, सबसे ऊपर जो है नाथुला दर्रा है सबसे अधिक ऊंचाई पर। ठीक, लेकिन चूंकि हमारे पास यह ऑप्शन है और हमें पता है कि यह सारे दर्रे ही सर्वाधिक ऊंचाई पर नहीं है, सर्वाधिक ऊंचाई पर जो दर्रा है उसका नाम है यांगची दीवान। ठीक, यांगजी दीवान जो हिमाचल प्रदेश में पड़ता है, जिसके बारे में बात हुई है। ठीक है, भारत का यह सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित दर्रा है।
चलिए इसी के साथ यह चैप्टर खत्म होता है। आ गए हम हिमरेखा या हिमनद में, ठीक है। छोटे छोटे, बहुत छोटे छोटे चैप्टर हैं, ठीक है, बहुत जल्दी खत्म हो रहे हैं। देख रहे हैं आप लोग, तीन चैप्टर हमारे खत्म हो चुके हैं लगातार और पता भी नहीं चला, ठीक। चलिए शुरुआत करते हैं, प्रश्नों के माध्यम से ही शुरू करते हैं हम, तो चलते हैं सीधा प्रश्नों की ही तरफ। चलिए प्रश्नों की तरफ चलने से पहले ना हम थोड़ा सा यहाँ पर एक जगह दिया हुआ है, इन सभी के ऊंचाइयों के बारे में दिया हुआ है, इन सभी ग्लेशियर्स के ऊंचाइयों के बारे में। देखिए अगर आपको क्रम देखना हो तो आप मैप में देख सकते हैं। मैंने पहले ही कहा है कि आपको बुक परचेस करनी है, ऐसा मत समझिए कि आपको जो है वीडियो मिल गया तो आपको बुक को तो अब देखना ही नहीं है। सभी जहाँ भी मैं पढ़ा रहा हूँ बार बार बोल रहा हूँ कि आपको बुक परचेस करनी है। मेरा बुक्स को पढ़ाने का सिर्फ और सिर्फ एकमात्र उद्देश्य है कि आपका जो है तीन बार रिवीजन हो। पहले एक बार आपका वीडियो के माध्यम से हो जाए, एक बार वीडियो के माध्यम से हो जाए, दूसरी बार आप अपना बुक को जैसे ही वीडियो देखें तुरंत उसके थोड़ी देर बाद जो है आप अपना बुक उठाइए, वहाँ से रिवीजन कीजिए। फिर बुक से रिवीजन करने के बाद एग्ज़ाम के पहले पहले आपको एक बार फिर से वीडियो देखना है। ऐसे ही चीज़ें रटेंगे और एग्ज़ाम में प्रश्न सही होंगे। नहीं भैया बस यही लगेगा कि पढ़ा तो था यार, कहीं तो सुना था लेकिन याद नहीं आ रहा, पहला वाला होगा कि दूसरा वाला होगा, अरे नहीं दूसरा वाला होगा, अरे नहीं पहला वाला होगा, इसी में जो है यह प्रश्न गलत हो जाएगा। ठीक है, तो यह गलती आपको नहीं करनी, आपको तीन बार पढ़ना है, तीन बार, एक बार पढ़ के काम नहीं चलने वाला है बाबू। चलिए तो इन हिमानियों की या हिमनदों की या फिर यूँ कहें कि ग्लेशियर्स की ऊंचाई के बारे में और इनकी लोकेशन के बारे में दिया हुआ है, तो इसको जान लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले क्योंकि इसी बेस पे सारे प्रश्न हमेशा आते हैं और आएंगे भी आगे भी। ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं सियाचिन ग्लेशियर की। तो यह काराकोरम है जिसकी लंबाई करीब छिहत्तर दशमलव चौंसठ किलोमीटर, यानी कि यह सबसे लंबा ग्लेशियर है। उसके बाद बियाफो ग्लेशियर की बात की जाती है, यह भी काराकोरम में है, हिस्पारा यह भी काराकोरम में है और बाल्टोरो यह भी काराकोरम में, साथ ही साथ चोगोलुंगमा यह भी काराकोरम में और खोरदोजीन यह भी काराकोरम में। ठीक है, सियाचिन, बियाफो, हिस्पारा, बाल्टोरो, चोगोलुंगमा और खोरदोजीन यह चार सभी दर्रे काराकोरम में है और जो एक दूसरे से क्रमशः छोटे होते जा रहे हैं। ठीक, सबसे बड़ा दर्रा सियाचिन है, उसके बाद दूसरे नंबर पर बियाफो है, तीसरे नंबर पर हिस्पारा है, चौथे नंबर पर बाल्टोरो है, पांचवें नंबर पर चोगोलुंगमा है और छठवें नंबर पर खोरदोजीन है। ठीक, चलिए आइए फिर आगे बात करते हैं कश्मीर के हिमनदों के बारे में या हिमानियों के बारे में। तो कश्मीर में दो हैं, रीमो और पुनमा। इन दोनों की भी लंबाई क्रमशः चालीस और सत्ताईस है। ठीक है, रीमो और पुनमाह यह दोनों ग्लेशियर या हिमानियाँ जो हैं यह कश्मीर राज्य में है और इनकी ऊंचाई क्रमशः चालीस और सत्ता चालीस और सत्ताईस किलोमीटर है, ठीक है, लंबाई। उसके बाद उत्तराखंड में गंगोत्री ग्लेशियर है जिसकी लंबाई 26 किलोमीटर है। जेमू ग्लेशियर यह सिक्किम और नेपाल की सीमा पर अवस्थित है जिसकी लंबाई है 25 किलोमीटर। तो ससाइनी जो है काराकोरम में, काराकोरम में एक और है ससाइनी, ठीक, इसकी लंबाई सबसे कम है सत्रह दशमलव पचासी किलोमीटर। उसके बाद रूपल यह कश्मीर में और दियामीर यह भी कश्मीर में, दिया कश्मीर में चार ना, रीमो, पुनमाह, रूपल और दियामीर यह चारों कश्मीर में है। लंबाई के क्रम में चूंकि यहाँ दिया हुआ था, ठीक है, लंबाई के क्रम में दिया हुआ था, इस वजह से ऊपर नीचे भी दिया हुआ है। ससाइनी भी काराकोरम में ही है। ससाइनी थोड़ा विवादित था तो आप लोग ध्यान में रखिएगा ससाइनी दर्रे को भी, ठीक है। चलिए, क्योंकि अभी आप फिर से किताब के माध्यम से देखेंगे, उसके बाद वीडियो के माध्यम से देखेंगे तो आपको याद ही रहेगा। आइए बताइए कि हिमालय में हिमरेखा निम्न में, निम्न के बीच होती है। अब आपको बताना है, बात हुई है पूरी पूरी पहले ही लेक्चर में जब बात की जा रही थी भारत के भौतिक विभाजन के बारे में। ऑप्शन है ए तिरालीस सौ से छः हज़ार मीटर पूर्व में, ऑप्शन बी चार हज़ार से अट्ठावन सौ मीटर मीटर पश्चिम में, ऑप्शन सी है कि पैंतालीस से छः हज़ार मीटर पश्चिम में, अथवा उपर्युक्त में से कोई नहीं है। चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बताइए ए, ठीक, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। तो देखिए हिमालय जो है ना, आइए एक्सप्लेनेशन में ही देख लेते हैं क्या इतना। देखिए हिमालय की जो औसत हिमरेखा की, पहली चीज़ तो हिमरेखा होती क्या है, देखिए आप सबको पता है, हम सबको पता है कि हिमालय पर बर्फ़ की चादरें पड़ी हुई हैं, ठीक। यह बर्फ़ की चादरें कहीं कहीं जो है मुख्य भूमि से यहाँ पर टच हो रही हैं, कहीं पर मुख्य भूमि से यह ऐसे ऐसे चल रही हैं, जैसे समुद्र तल या नदियों को आपने देखा होगा तो एक इनकी ऊंचाई जो है या फिर इनकी यह रेखा भी फिक्स नहीं है, ठीक। तो जब यह रेखा फिक्स नहीं है, अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग ऊंचाइयां हैं, तो औसत हिम रेखा एक ली जाती है, ठीक है। एक सीधी रेखा जैसे ही नदियों के बारे में लेते हैं, एक जगह से मान लेते हैं कि यहाँ से हिम रेखा ऐसे ऐसे गई, तो हिमालय तो एक है नहीं, हिमालय कहीं पश्चिम हिमालय, पूर्व हिमालय और आदि आदि मध्य हिमालय, ट्रांस हिमालय, इन सब के बारे में तो सबकी हिम रेखाएँ भी अलग-अलग होंगी। तो इसी क्रम में बात हो रही है कि अब हिम रेखा भी सबकी अलग-अलग होगी, ठीक, हिमरेखा सबकी अलग-अलग होगी, है कि नहीं, इसमें स्पष्ट हो गया, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो अब देखिए, अब औसत हिमरेखा की ऊंचाइयों की बात यहाँ की जा रही कि तिरालीस सौ से छः हज़ार मीटर पूर्व में जो है औसत हिमरेखा की ऊंचाइयाँ हैं, ठीक, यानी कि सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, ठीक। देखिए हिमालय के उत्तरी भाग की हिमरेखा की अगर बात करें तो यहाँ देखिए ऑप्शन में लिखा हुआ है सीधे सीधे, हिमालय की जो है औसत हिमरेखा की बात छोड़िए, उत्तरी भाग में औसत हिमरेखा की ऊंचाई कितनी है, पचपन सौ से छः हज़ार मीटर की ऊंचाई पर है। तो वहीं महान हिमालय के दक्षिणी भाग पर यह ऊंचाई हो जाती पैंतालीस सौ से छः हज़ार मीटर, ठीक। और इसी प्रकार पश्चिम हिमालय की औसत हिमरेखा की ऊंचाई अट्ठावन सौ मीटर है और पूर्वी हिमालय में औसत ऊंचाई कितनी है? तो तिरालीस सौ मीटर पाई जाती है। तो कुल हिमालय की ऊंचाई, औसत ऊंचाई अगर बतानी हो आपको तो छः हज़ार से ले करके आप पूर्वी हिमालय तक तिरालीस सौ मीटर तक जा सकते हैं, ठीक है, या फिर इस क्रम में चल सकते हैं तिरालीस सौ से छः हज़ार मीटर पूर्व में, ठीक है। अब कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए कभी भी। चलिए अगले प्रश्न का जवाब दीजिए कि निम्न में से कौन सा हिमनद सबसे बड़ा हिमनद या ग्लेशियर लिखा हुआ आपको प्रश्नों में मिल जाएगा, ठीक है, बताइए। ऑप्शन है ए सियाचिन, बी बाल्टोरो, सी चो, चोगोलुंगमा अथवा डी बियाफो। चलिए बात हुई थी हमारी, सबसे बड़ा हिमनद जो है यह सियाचिन है, जिसकी लंबाई करीब करीब छिहत्तर दशमलव छः चार किलोमीटर है। इसके बाद बियाफो, हिस्पारा, बाल्टोरो, चोगोलुंगमा, खोरदोजीन आदि हैं, ठीक है। अगला बताइए, सबसे बड़ा हिमनद निम्नलिखित में से कौन है? ऑप्शन है ए कंचनजंगा, बी रुंडनू रुंडुन, सी गंगोत्री अथवा डी केदारनाथ। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर, बताइए, ऑप्शन नंबर सी गंगोत्री, ठीक है। आइए इन सभी ग्लेशियर्स के बारे में भी देख लेते हैं, चूँकि वहाँ पे नहीं बताया गया था। <clears throat> देखिए गंगोत्री हिमनद तो हम सबको पता है 26 किलोमीटर। ऊंचाइयों के क्रम से आप इस आंसर को लगा सकते हैं, आपको ऊंचाइयों का क्रम बताया गया है, ठीक है। वहाँ पर इन सभी के बारे में बात नहीं की गई, कंचनजंगा, रुंडुन और केदारनाथ के ग्लेशियर्स के बारे में बात नहीं की गई, यानी कि यह इससे छोटे ही होंगे ना, इसी वजह से बात नहीं की गई। तो देखिए गंगोत्री तो सबसे बड़ा है, 26 किलोमीटर लंबाई है। बाकी रुंडन हिमनद, रुंडुन हिमनद जो है 19 किलोमीटर लंबा है। रुंडुन हिमनद के बाद कंचनजंगा हिमनद 16 किलोमीटर, केदारनाथ हिमनद 14 किलोमीटर है, ठीक है। वह लिस्ट आपको याद करनी है, ठीक है। देखिए फैक्चुअल बेस्ड ज्योग्राफी है यह सब, ऐसा नहीं कि आप जो है कोई तकनीक लगा करके इसको जो है देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर कि निम्नलिखित में से कौन सा विशालतम हिमनद है? ऑप्शन है A Sasaini, B Gangotri, C Zemu अथवा डी सियाचिन। चलिए इसका भी आंसर आपको बताया गया, इसका सही आंसर है option number D Siachen glacier सबसे। चलिए चलते हैं सीधा अगले प्रश्न की तरफ। सभी के बारे में एक बार फिर से देख लें। यहाँ पर सियाचिन छिहत्तर दशमलव चौंसठ किलोमीटर, बियाफो साठ किलोमीटर, हिस्पारा इकसठ, बाल्टोरो अट्ठावन, चोगोलुंगमा पचास, खोरदोजीन इकतालीस, रीमो चालीस, पुन्नाह सत्ताईस, गंगोत्री छब्बीस, जेमू पच्चीस, ससाइनी सत्रह दशमलव आठ पाँच और इसके बाद जो है रूपल सोलह किलोमीटर और दियामीर आपका ग्यारह किलोमीटर है, ठीक है। सियाचिन, बियाफो, हिस्पारा, बाल्टोरो, चोगोलुंगमा, खोरदोजीन, खोरदोजीन और ससाइनी यह सभी दर्रे आपके काराकोरम में हैं, दर्रा कह रहा हूँ, यह सभी हिमनद आपके काराकोरम में है। वहीं रीमो, पुनमाह और रूपल यह तीनों दर्रे कश्मीर राज्य में है। तो गंगोत्री उत्तराखंड में, जेमू सिक्किम और नेपाल की सीमा पर है, ठीक है। सभी के बारे में बात हो गई, ठीक।
अगला बताइए, क्वेश्चन नंबर फाइव है कि चौरीबाड़ी ग्लेशियर स्थित है। ऑप्शन है ए केदारनाथ मंदिर के दक्षिण में, बी केदारनाथ मंदिर के पश्चिम में, सी केदारनाथ मंदिर के उत्तर में अथवा डी केदारनाथ मंदिर के पूर्व में। चलिए इसका सही आंसर है option number C, Chauribari glacier जो है यह केदारनाथ मंदिर के उत्तर में, ठीक है। जैसे यह केदारनाथ मंदिर हो गया, मान लीजिए यह केदारनाथ मंदिर है, तो इसके उत्तर में चौरीबाड़ी ताल या यूँ कहें कि चौरीबाड़ी ग्लेशियर है, ठीक है। चौरीबाड़ी ग्लेशियर बोलिए, चौरीबाड़ी ग्लेशियर जो है इसके उत्तर में स्थित है, ठीक। केदारनाथ मंदिर के उत्तर में स्थित है चौरीबाड़ी ग्लेशियर। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि हिमालय के हिमालय के हिमनदों के पिघलने की गति, ऑप्शन है ए सबसे कम है, बी सबसे अधिक है, सी विश्व के अन्य भागों के हिमनदों के समान है और ऑप्शन डी है कि हिमालयों के हिमनदों के हिमालय के हिमनदों के पिघलने के विषय में सूचना उपलब्ध नहीं है। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक। हिमालय के हिमनदों के पिघलने की गति जो है यह सर्वाधिक है, विश्व में सबसे अधिक है हिमालय के हिमनदों के पिघलने की गति। यहाँ तक कि गंगोत्री ग्लेशियर पिछले 50 सालों में गल करके आधा हो गया है, 50 वर्षों की तुलना में अब आधा हो गया गंगोत्री ग्लेशियर। नेक्स्ट बताइए कि निम्नलिखित हिमनदों में से कौन सा उत्तराखंड के कुमाऊं प्रक्षेत्र में अवस्थित है। ऑप्शन पूछा जा रहा है ए हिस्पार, बी जेमू, सी मिलाम अथवा डी रूपल। तो सबके बारे में बात हुई है हमारी, नहीं बात हुई है तो मिलाम के बारे में सही आंसर क्या होगा, मिलाम, ठीक। हिस्पार कहाँ है बताइए, हिस्पार काराकोरम में है। जेमू आपका सिक्किम नेपाल की सीमा पर है, तो वहीं रूपल आपका कहाँ पर, रूपल आपका कश्मीर में। हिस्पार काराकोरम, जेमू, जेमू सिक्किम, रूपल, रूपल कश्मीर में और मिलाम भी कश्मीर में ही है, मिलाम उत्तराखंड में, ठीक, मिलाम उत्तराखंड में है कि नहीं, कंफ्यूज मत होइएगा भाई। चलिए लास्ट प्रश्न है इस टॉपिक का, बताना है आपको सुमिलित करवा करके, तो जल्दी से सुमिलित करवा के बताइए। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ठीक, एक दो और चार, यानी कि बंदरपुच्छ जो है यह यमुना नदी का उद्गम स्थल है, ठीक, बारासिंगरी चेनाब और मिलाम से मंदाकिनी, ठीक है, मिलाम से मंदाकिनी। देखिए यहाँ पर मिलाम के बारे में दिया हुआ है कि यह शारदा नदी या काली गंगा का उद्गम स्रोत है, ठीक है, और यहाँ पर मिलाम के बारे में बता रहे हैं कि मंदाकिनी नहीं, जे ये सियाचिन से मुद्रा, ठीक है, सियाचिन से नुब्रा, नुब्रा नदी, सियाचिन ग्लेशियर, नुब्रा नदी, ठीक। आइए थोड़ा सा यहाँ आपको बताता हूँ, ऐसे नहीं समझेंगे आप।
ठीक है, देखिए वहाँ पर तो बताया गया था काली गंगा या शारदा नदी, और यहाँ पर मिलाम से गोरी गंगा बताया गया। यह शायद मिसप्रिंट हुआ है, इनसे काली गंगा ही लिखना था इनको, तो अपनी अपनी बुक में आप सही कर लीजिएगा। ठीक, मिलाम से काली गंगा या शारदा नदी निकलती है। वहीं बंदरपूंछ से यमुना, बारासिंगरी से चेनाब, मिलाम से काली गंगा, सियाचिन से नुब्रा और जेमू से तीस्ता नदी। ठीक, यहाँ देखिए बंदरपूंछ और मिलाम हिमनद यह दोनों कहाँ पर है? बंदरपूंछ और मिलाम हिमनद जो है यह दोनों उत्तराखंड में है। बारासिंगरी जो है यह बारासिंगरी हिमनद जो है हिमाचल प्रदेश में है, तो सियाचिन हिमनद जम्मू कश्मीर में और जेमू हिमनद सिक्किम में। ठीक है, बंदरपूंछ एवं मिलाम हिमनद कहाँ पर है? बंदरपूंछ एवं मिलाम हिमनद आपका उत्तराखंड में है, बारासिंगरी हिमनद हिमाचल प्रदेश में है और सियाचिन हिमनद जम्मू कश्मीर में तथा जेमू हिमनद सिक्किम में है। ठीक, और मंदाकिनी नदी का स्रोत जो है यह सुमेरु हिमनद है। कौन सा हिमनद है? मंदाकिनी नदी का स्रोत जो है यह सुमेरु हिमनद है। ठीक है, वैसे आईएएस का प्रश्न है, हम इसे यूपीएससी के सॉल्व पेपर में भी डिस्कस करेंगे, देखते हैं वहाँ पर क्या दिया हुआ है और किस प्रकार से दिया हुआ है, निश्चिंत रहिए। तो चलिए चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। यह भी बहुत छोटा सा टॉपिक है, मुश्किल से सात से आठ प्रश्न है और इसी के साथ हम भारत के भौतिक विभाजन को, भौतिक विभाजन के पहले टॉपिक को ख़त्म करने के साथ साथ चल देंगे तटीय राज्यों के बारे में बात करने के लिए। ठीक है, या भारत के तटीय क्षेत्रों के बात करने, तटीय क्षेत्रों पर। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं पठारों के बारे में, चलते हैं सीधा प्रश्नोत्तर की तरफ। चलिए सीधा प्रश्नोत्तर से बात करते हैं भारत के पठारों के बारे में। ठीक है, तो पठारों के बारे में बात करने से पहले यहाँ इसकी कुछ लोकेशंस देख लीजिए। देखिए लद्दाख का पठार कहाँ है? यह सबसे उत्तर में है, यहाँ पर आपको मिलेगा लद्दाख का पठार। इसके बाद मालवा का पठार यह है, छोटा नागपुर का पठार यहाँ है। लोकेशन देखते चलिए, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण, यह इंपॉर्टेंट है। ठीक है, लद्दाख का पठार यहाँ पर है, मालवा का पठार मध्य भारत में, छोटा नागपुर का पठार मध्य भारत में, मेघालय का पठार यह है पूर्वी भारत में, काठियावाड़ का पठार यहाँ पर है, महाराष्ट्र पठार यहाँ पर है, तेलंगाना पठार यहाँ पर है और कर्नाटक का पठार यहाँ पर है। तो वहीं दंडकारण्य का क्षेत्र यह है और दक्कन का पठार इसे ही बोलते हैं। इस जो घेरे को बना हुआ इसे डेक्कन प्लेटू या दक्कन का पठार बोलते हैं। ठीक है, आइए सीधा चलते हैं प्रश्नोत्तर की ही तरफ। बताना है आपको भारत के दक्कन के पठार पर बैसाल्ट निर्मित लावा शैलों का निर्माण हुआ है। ऑप्शन है ए क्रिटेशियस युग में, बी प्लीस्टोसिन युग में, सी कार्बनीफेरस युग में अथवा डी मायोसीन युग में। सबके बारे में बात हुई है तो बताइए। ठीक है, चलिए देखिए दक्कन के पठार के या दक्कन के पठार पर बैसाल्ट निर्मित लावा शैलों का निर्माण जो है यह क्रिटेशियस युग में हुआ था। लगभग 146 मिलियन वर्ष पूर्व जो है भारत के दक्कन के पठार पर लावा फैल जाता है और इस काल को कहते हैं क्रिटेशियस युग। ठीक है, और कार्बनीफेरस युग की बात करें तो कार्बनीफेरस युग में जो है क्या हुआ था बताइए? कार्बनीफेरस युग में दामोदर, सोन, महानदी, गोदावरी इन सब बेसिनों में मुख्यतः जो है कार्बनीफेरस युग में कोयले का निर्माण होता है। किसका? कोयले का। कहाँ कहाँ पर? तो भारत के इन इन क्षेत्रों में दामोदर, सोन, महानदी, गोमती और गोदावरी क्षेत्रों में जो है कोयले का निर्माण होता है। ठीक है, तो वहीं क्रिटेशियस युग में जो है बैसाल्ट निर्मित लावा शैलों का निर्माण दक्कन के पठारों पर हो जाता है। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि मेघालय का पठार भाग है। ऑप्शन है ए हिमालय श्रेणी का, बी प्रायद्वीपीय खंड का, सी पूर्वी घाट पर्वतों का अथवा डी सतपुड़ा श्रेणी का। चलिए भैया, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ठीक, प्रायद्वीपीय खंड का या प्रायद्वीपीय पठार का अथवा दक्कन के पठार का ही भाग है यह मेघालय का पठार। ठीक, यह जो है मालदा गैप के द्वारा जो है, मालदा गैप के द्वारा जो कि भ्रंशन के कारण हो गया था, इसी के कारण ठीक है मुख्य भूमि से या मुख्य पठार से अलग हो गया था। भ्रंशन यानी कि टूटना। ठीक है, देखिए जो पर्टिकुलर लैंग्वेज है ना, इनके बारे में जब हम बात करने लगेंगे वर्ल्ड की फिजिकल ज्योग्राफी के बारे में, वहाँ पर चर्चा करेंगे, वहाँ पर ज़्यादा अच्छे से और ज़्यादा डिटेल में इनके बारे में बात करने का स्कोप भी रहेगा हमारे पास। ठीक, तो छोटा-छोटा चीज़ें आप यहीं से समझते चलिए, बस बहुत छोटी-छोटी बारीकियों को उनको, ठीक, मोटा-मोटा बारीकी नहीं, बारीकी हम समझेंगे वर्ल्ड की ज्योग्राफी के साथ। ठीक है, तो अब बताइए अगला प्रश्न है कि भारत के अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वत निर्मित हुए हैं। ऑप्शन है भारत के अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वत कब निर्मित हुए हैं? ऑप्शन है ए इयोजेइक महाकल्प में, बी पेलियोजेइक महाकल्प में, सी मेसोजेइक महाकल्प में अथवा डी सेनोजेइक महाकल्प में। चलिए इसका सही आंसर है पेलियोजोइक महाकल्प में। ठीक, भारत के जो प्रायद्वीपीय पर्वत है इनका निर्माण पेलियोजोइक महाकल्प में हुआ था। ठीक, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि छोटा नागपुर पठार का सर्वाधिक घना बसा जिला धनबाद ही क्यों है या धनबाद क्यों है? ऑप्शन दिया जा रहा है कि ए उपजाऊ मिट्टी तथा दामोदर से निकाली गई नहरों द्वारा सिंचाई की सुविधा, बी कोयला, लोहा, अभ्रक, तांबा इत्यादि का पाया जाना, सी खनन उद्योग का विकास तथा औद्योगिकरण अथवा डी उपरोक्त सभी। बताइए भैया, धनबाद में इतनी आबादी काहे बसी हुई है? चलिए इसका सही आंसर है मालदा गैप कहाँ है? ये देखिए मालदा गैप पश्चिम बंगाल में है। ठीक, ये देखिए यहाँ जो है खनन उद्योग का काफ़ी विकास हुआ तथा औद्योगिकरण हुआ, इसीलिए धनबाद काफ़ी घना बसा हुआ जिला है। चूँकि धनबाद में जो है लाल मिट्टी पाई जाती है और लाल मिट्टी कृषि के लिए बिल्कुल भी उपयुक्त नहीं है, इसीलिए यह कथन गलत हो जाता है। तो वहीं कहीं पर कोयला, लोहा, अभ्रक, तांबा पाया जाएगा तो क्या वहाँ आप जाके रहेंगे? नहीं ना। वहाँ पर रहने का एकमात्र कारण है कि वहाँ पर उद्योग और औद्योगिकरण काफ़ी ज़्यादा विकसित अवस्था में है और इनका तरीका कैसा है तो यह खनन उद्योग से संबंध रखते हैं। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि छोटा नागपुर पठार है। ऑप्शन है ए एक अग्रगंभीर, बी एक गर्त, सी एक पद स्थली अथवा डी एक संप्राय भूमि। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक, छोटा नागपुर का पठार जो है यह एक अग्रगंभीर है। क्यों अग्रगंभीर है भाई, क्या मतलब होता है अग्रगंभीर का? तो देखिए पहली चीज़ तो छोटा नागपुर पठार की ऊंचाइयाँ क्रम समान नहीं है, ठीक है, कई क्रम पे ऊंचाइयाँ हैं इसकी। दूसरी, इसके पश्चिमी भाग में यानी कि इस तरह इस तरफ का भाग पाट भूमि यानी सपाट क्षेत्र है, तो इसके मध्य में प्रत्येक दिशा में कहीं इधर वो जो है मिल रहा है क्रम मिल रहा है ऊंचाइयों का, तो कहीं इधर मिल रहा है ऊंचाइयों का क्रम, इस प्रकार से ऊंचाइयों का क्रम मिल बना हुआ है, ठीक। और साथ ही साथ इसके जो पठार के ढाल है ना, यह तीव्र हैं, ठीक, काफ़ी तीव्र हैं, काफ़ी एकदम स्लोप टाइप में इसकी ढाल बनी हुई है, इसीलिए इसे अग्रगंभीर बोला जाता है, ठीक है। आइए चलते हैं सीधा अगले प्रश्न की तरफ। तो यहाँ यह मैप दिया हुआ है और आपको बताना है इस मैप में क्या क्या है और किसके किसके बारे में ए बी सी डी के रूप में बताया गया है। ए यहाँ पर है, बी यहाँ पर है, सी ये लिखा हुआ है, डी ये है। अब बताइए, ऑप्शन है ए, ऑप्शन ये है आपके पास, ठीक। ऑप्शन आप पढ़िए और फटाक से बताइए। आई ए एस सत्तानवे का प्रश्न है और सभी के बारे में कई जगहों पर कई बार बात हुई है, ऐसा नहीं कुछ नया मिलेगा आपको यहाँ पर। चलिए इसका सही आंसर है ऐसे देखिए, ए यहाँ पर क्या है, सतपुड़ा और विंध्य की श्रेणियाँ, ठीक। तो क्या होगा, रिफ्ट घाटी क्षेत्र होगा ना यह। नर्मदा और तापी नदियाँ यहाँ से बह रही हैं, रिफ्ट घाटी से बहती हैं। रिफ्ट घाटी क्षेत्र की शुरुआत कहाँ कहाँ से हुई, पहले और दूसरे में, यानी कि ए और सी में रिफ्ट घाटी से बात हुई, ठीक। उसके बाद बी, बी की बात करते हैं तो यहाँ पहले छत्तीसगढ़ का मैदान आएगा, उसके बाद छोटा नागपुर आएगा, ठीक, मालदा गैप से जो अलग हुआ है, तो छत्तीसगढ़ का मैदान, छोटा नागपुर का पठार। अब पश्चिमी घाट देखिए, पश्चिमी घाट चूंकि पश्चिम में काफ़ी ऊंचाई पर बस गया है, ठीक, और उसके बाद इधर का पूर्वी ढाल इसका स्लोप नुमा है, तो यहाँ से जो बारिश आती यहीं टकराकर इधर ही बरस जाती, इधर बारिश होती ही नहीं। इसी को जहाँ बारिश नहीं होती, पर्वत के जिन क्षेत्रों में पर्व बारिश नहीं होती, जैसे बादल इधर से आए और इधर ही बरस लिए पर टकरा करके पहाड़ से, ठीक, अब यह इस क्षेत्र में जा ही नहीं पाए, तो यहाँ के क्षेत्र को वृष्टि छाया क्षेत्र बोलते हैं, ठीक है। तो सही आंसर क्या होगा, सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार स्थित है। आपको लोकेशन दिखाई गई थी शुरू में। ऑप्शन है ए मालवा का पठार, बी छोटा नागपुर का पठार, सी दक्कन का पठार अथवा डी प्रायद्वीप का पठार।
चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ठीक, मालवा का पठार। ठीक, अरावली श्रेणियाँ ये बनी हुई हैं, विंध्य श्रेणियाँ ये बनी हुई हैं, बीच में यहाँ पर आपको मालवा का पठार मिल जाएगा। ठीक है, साथ ही साथ यहीं पर आपको बुंदेलखंड का पठार भी मिल जाएगा। ठीक, बुंदेलखंड की पूर्वी सीमा पर, बुंदेलखंड की पूर्वी सीमा पर मालवा का पठार है। ठीक है, और इसके उत्तर में, उत्तर में था ना अरावली, अरावली ये है ना, तो इसके उत्तर में मालवा पठार के उत्तर में अरावली है, दक्षिण में विंध्य की श्रेणियां हैं और इसके पूर्वी छोर पे आपको बुंदेलखंड का पठार भी देखने को मिल जाएगा। चलिए सीधा चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पूछा जा रहा है दंडकारण्य क्षेत्र अवस्थित है। ऑप्शन है ए छत्तीसगढ़ एवं मध्य प्रदेश, बी छत्तीसगढ़ एवं उड़ीसा, सी झारखंड एवं उड़ीसा अथवा डी आंध्र प्रदेश एवं झारखंड। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी छत्तीसगढ़ एवं उड़ीसा। देखिए दंडकारण्य जो क्षेत्र है ना, यह जो है तीन राज्यों में फैला हुआ है। कौन कौन सा? दो तो हो गया छत्तीसगढ़ और उड़ीसा, और तीसरा है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश, इन तीनों राज्यों में छत्तीसगढ़ राज्य दंडकारण्य का क्षेत्र फैला हुआ है। यहाँ देखिए नीचे दंडकारण्य क्षेत्र उड़ीसा के कोरापुट और कालाहांडी जिले में, तो वहीं छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में और आंध्र प्रदेश के पूर्वी गोदावरी और विशाखापट्टनम के साथ साथ श्रीकाकुलम जिले के क्षेत्रों में फैला हुआ है। जिले का नाम आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, आप सीधे सीधे दंडकारण्य क्षेत्र को राज्यों के नाम से याद कर सकते हैं, जैसे दंडकारण्य क्षेत्र उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश में फैला हुआ है। ठीक है, राम जी के कारण आजकल इस पर प्रश्न आने की संभावना है, जो सोच लीजिए, राम जी ज्योग्राफी से भी जुड़े हैं। अगला बताइए, दंडकारण्य भारत के किस भाग में स्थित है? ऑप्शन है ए उत्तरी, बी पूर्वी, सी मध्यवर्ती अथवा डी पश्चिमी। देखिए किसी के बारे में बात करने से पहले, किसी ईश्वर के बारे में बात करने से पहले ऑप्शन यह नहीं, ध्येय ये नहीं रहता है कि धर्म को लेकर के कोई ध्येय नहीं रहता, ये रहता है कि आपको चीज़ें आसानी से याद हों बस। बाकी धर्म सभी रूप में अच्छे हैं और सारे गलत होते हैं तो व्याख्या करने वाले और इसको समझने वाले है कि नहीं। काफ़ी बात हुई है हमारी वैदिक काल में इन सब के बारे में, कहीं कहीं तो मैं फिलॉसफी में चला गया हूँ। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। ठीक, यह जो है दंडकारण्य क्षेत्र, देखिए यह जो है दंडकारण्य का क्षेत्र, ऐसे यहाँ यहाँ सटा नहीं है। ठीक, तो यह कहाँ पे आ गया? यह भारत के मध्यवर्ती भाग में ही तो आएगा, है कि नहीं। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पूछा जा रहा है कि बिहार के निम्न हिस्सों में से कौन सा हिस्सा भूतात्विक दृष्टि से अपेक्षाकृत पुराना है? बीपीएससी स्पेशल अगर आप वहाँ देने जा रहे हैं तो आपके लिए यह प्रश्न महत्वपूर्ण है, अन्यथा कोई भी आवश्यकता नहीं है। ऑप्शन है ए रोहतास पठार, बी उत्तर पश्चिमी पहाड़ियाँ, सी खड़गपुर पहाड़ियाँ अथवा डी उत्तरा उत्तर गंगा मैदान, अन्यथा ई उपर्युक्त में से कोई नहीं या उपर्युक्त में से एक से अधिक।
चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक। खड़गपुर की पहाड़ियाँ जो है धारवाड़ क्रम की हैं और धारवाड़ क्रम की चट्टानें जैसा कि आप सबको पता है काफ़ी पुरानी है, ठीक। चलिए चलते हैं सीधा अगले प्रश्न की तरफ। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन सा मेघालय पठार का अंश नहीं है। ऑप्शन है ए भुवन पहाड़ियाँ, बी गारो पहाड़ियाँ, सी खासी पहाड़ियाँ, डी जयंतिया पहाड़ियाँ, अथवा उपर्युक्त में से कोई नहीं है, उपर्युक्त में से एक से अधिक, ठीक। आज के लेक्चर का यह अंतिम प्रश्न है और इसी के साथ साथ हम इस चैप्टर को ख़त्म कर देंगे, ठीक है। चलिए देखिए, कई बार बात हुई है कि गारो खासी जयंतिया मेघालय में, गारो खासी जयंतिया मेघालय में, भुवन पहाड़ियों की बात हुई ही नहीं है, ठीक। सिंपल है, इसके बारे में एक्सप्लेनेशन की भी जरूरत नहीं। गारो खासी जयंतिया यह तीनों मेघालय में है। चलिए देख लेते हैं क्या कुछ हमारा छूट रहा है अगर, तो उसे भी देख लेंगे हम अभी तुरंत ही, मुश्किल से दो तीन मिनट और लगना है, ज़्यादा नहीं। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो <clears throat> ये यहाँ पर देखिए नर्मदा नदी के उत्तर में स्थित मालवा पठार का जो है अधिकतर भाग मध्य उच्च भूमि के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और इस यह मध्य उच्च भूमि जो है पश्चिम में चौड़ी है, यानी कि पश्चिम में यह इसकी चौड़ाई ज़्यादा है, परंतु पूर्व में यह संकीर्ण है, ठीक, पूर्व में यह संकीर्ण हो जा रही है, ठीक है। और मध्य उच्च भूमि के पूर्वी विस्तार को स्थानीय रूप से बुंदेलखंड, ठीक, इसी विस्तार को स्थानीय रूप से बुंदेलखंड या बघेलखंड के रूप में जाना जाता है, ठीक। दामोदर नदी, इससे दामोदर नदी द्वारा जो है अपवाहित छोटा नागपुर पठार जो है यह मध्य उच्च भूमि का ही भाग है। तो छोटा नागपुर पठार की अगर बात करें तो इसका विस्तार जो है झारखंड और पश्चिम बंगाल में, ठीक है। झारखंड के रांची, हजारीबाग, यह जानने की जरूरत नहीं है, अगर आप झारखंड स्पेशल देने जा रहे हैं तो जान लीजिएगा कि झारखंड के रांची, हजारीबाग, संथाल परगना, पलामू, धनबाद और सिंहभूम जिलों में है, तो वहीं पश्चिम बंगाल के पुरुलिया जिले में भी है, ठीक। और बड़े मोटे मोटे में देखिए तो झार छोटा नागपुर का पठार का विस्तार जो है झारखंड से लेकर के पश्चिम बंगाल के क्षेत्र तक है, ठीक है। और इस प्रकार में इस पठार में कई ऊंचाइयों का क्रम रखा है, चूँकि काफ़ी ज़्यादा तीव्र ढाल बनी हुई है, ठीक है। इस पठार में जैसे यह पठार है तो यह काफ़ी ज़्यादा तीव्र ढाल है, ठीक, ऐसे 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 इसके चारों तरफ तीव्र ढाल बनी हुई है, ठीक है। इसी के कारण इसको अग्र गंभीर बोला जाता है, हालांकि इसके बारे में बात हुई है, ठीक है। और इससे बहने वाली मुख्य नदियाँ चंबल, सिंध, बेतवा और केन है, जिसमें केन जो है यह दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की तरफ बहती, ठीक है, जिसमें यह नदियाँ जो है केन दक्षिण पश्चिम से लेकर के उत्तर पूर्व की ओर बहती हैं, यानी कि इनका वो कैसे होगा, यह दक्षिण पश्चिम से शुरू हो रही हैं और उत्तर पूर्व की ओर चली जा रही हैं, ठीक है। यह अपवाह तंत्र में हम लोग देखेंगे, नदियों के बारे में बात करेंगे। चलिए थोड़ा और आगे देख लेते हैं।